Very very good evening to all of you. तो आज आपका बिजनेस मैथ्स के अंदर जिस टॉपिक पे हम डिस्कस करने जा रहे हैं, transpose of matrix and adjoint of matrix. ये अगर आपको अच्छे समझ में आ गया और हमारे पास टाइम बचा तो हम आज इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स को भी समझेंगे। ठीक है, तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है। देखिएगा, अगर कोई एक मैट्रिक्स है, मैं सिंपल से आपको पहले समझाने की कोशिश करता हूं, उसके बाद हम अपने क्वेश्चंस पर आएंगे। ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, ये कलर तो बड़ा बहुत ब्राइट है। हाँ जी, देखिएगा, ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स में क्या होता है, कोई एक मैट्रिक्स है, अब जरूरी नहीं कि वो एक स्क्वायर मैट्रिक्स हो, कैसा भी एक मैट्रिक्स है, ठीक है, उसका जो है आपके पास पे रो है उसके, फॉर एग्जांपल ये आपका फर्स्ट रो है, ये आपका सेकंड रो है और ये आपका थर्ड रो है। तो इसमें क्या होगा आपका कि आप ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स में अगर आप जा रहे हैं, इसको अगर आप ट्रांसपोज करेंगे तो ट्रांसपोज करने का मतलब यह है कि जो आपका यहाँ पर फर्स्ट रो है वो क्या बन जाएगा, अब आपका यहाँ पर फर्स्ट कॉलम बन जाएगा, ठीक है, और जो सेकंड रो है वो इसका सेकंड कॉलम बन जाएगा, और आपका थर्ड रो है वो क्या हो जाएगा, वो आपका थर्ड कॉलम बन जाएगा। तो रो का कॉलम का एक दूसरे से ट्रांसफर कर देना ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स कहलाता है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हम कुछ एक एग्जाम्पल लेते हैं ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स का। ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स में जैसे आप यहां पर देख पा रहे हैं कि आपका एक मैट्रिक्स है जो कि इसका ऑर्डर आपका है टू रो है और थ्री कॉलम है, तो टू क्रॉस थ्री का ऑर्डर है इसका। अगर मैं इसका ट्रांसपोज करूंगा मैट्रिक्स का, ये ए मैट्रिक्स है, तो ए मैट्रिक्स का अगर मैं ट्रांसपोज करता हूं, ट्रांसपोज मींस आपके पास में कौन सा मैट्रिक्स है, आपके पास में टू माइनस फोर एंड सिक्स, आपके पास में थ्री वन एंड फोर। अगर मैं इसका ट्रांसपोज करता हूं, ट्रांसपोज करने के बाद ए ट्रांसपोज टी से भी डिनोट करते हैं और इस तरीके से आप जो इस पे इस तरीके से भी आप इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो आपके पास में ट्रांसपोज कैसे होगा, जो आपका रो है ये अब आपका कॉलम बन जाएगा, तो ये आपका टू माइनस फोर और सिक्स हो जाएगा। ये आपका जो है सेकंड रो, ये आपका कॉलम बन जाएगा थ्री वन और फोर, पूरा का पूरा रो आपका कॉलम बन जाता है। तो ये क्या हो गया, ये ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स हो गया। तो बहुत सिंपल है किसी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करना। क्लियर है जी? चलिए, जैसे कि आपके सामने अब एक क्वेश्चन है कि ए मैट्रिक्स आपको गिवन है, बी मैट्रिक्स गिवन है, verify that A into B transpose equals to B transpose और ए ट्रांसपोज। तो आइए जरा इसको करते हैं। सिंपल सा है, कैलकुलेशन का पार्ट है, कैलकुलेशन के लिए कर रहे हैं इन चीजों को। एकदम से क्वेश्चन पे जाओगे तो बड़ा बहुत दिक्कत होगी, शुरू में हैबिट डाल लेते हैं। तो क्या कह रहा है ये, ये कह रहा है ए बी और ब्रैकेट और ट्रांसपोज। हमेशा मैथ्स में ध्यान रखिएगा, पहले क्या सॉल्व होता है, पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है। तो चलिए ए और बी करते हैं हम। तो ए हमारे पास में है 2 3 1 4 ए और बी। तो A into B, B matrix हमारे पास है 1 minus two and minus one and 1, ये बी मैट्रिक्स है। और जब ये रिजल्ट आएगा पहले ब्रैकेट के अंदर सॉल्व करने का, उसके बाद इसका आपको क्या करना है, ट्रांसपोज करना है। क्लियर है जी। और वहां पर क्या है आपको, यहां पर आपको क्या करना है, बी ट्रांसपोज करना है। तो बी मैट्रिक्स क्या है आपका, बी मैट्रिक्स आपके पास में है 1 minus two and minus one and 1, इसका आपको ट्रांसपोज करना है। और उसके बाद आपके पास में क्या है, ए मैट्रिक्स 2 1 3 4, और इसका भी आपको क्या करना है, इसका भी आपको ट्रांसपोज करना है। चलिए सबको टी से डिनोट करते हैं। क्लियर है जी, हम इसका ट्रा-, इसका ट्रांसपोज कर रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रैकेट के अंदर चीजें सॉल्व होती हैं, ठीक है। तो ब्रैकेट के अंदर तो यहाँ पर दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने की बात हो रही है, तो हाँ आप बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं। हम पहले क्या करेंगे, दो मैट्रिक्स को पहले मल्टीप्लाई हम करेंगे। क्लियर है। Application of matrix, inverse matrix next class में, उसके नेक्स्ट क्लास में एप्लीकेशन ऑफ मैट्रिक्स यूज हो जाएगा, मतलब सेकंड क्लास के बाद। हाँ जी सर, पहले हम इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई अगर हम इसको करते हैं तो सबसे पहले कैसे करेंगे, आप सबसे पहले फर्स्ट रो को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, फर्स्ट कॉलम से, और फर्स्ट एलिमेंट का फर्स्ट एलिमेंट के साथ में, सेकंड एलिमेंट का सेकंड एलिमेंट के साथ में। क्लियर है। और बीच में प्लस का साइन रहेगा। कैसे, जरा देख लीजिए आप, 2 इंटू 1, जब तक पूरा रो उसके उस कॉलम के सभी एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई नहीं कर देता है तब तक आपका प्लस चलता रहेगा। प्लस आपके पास में क्या आएगा, 1 इंटू आपके पास में माइनस वन। क्लियर है जी। अब उसके बाद यही रो आप सेकंड कॉलम के पास आ जाएगा, तो यहां पर आपके पास में क्या होगा, 2 इंटू माइनस टू, ठीक है, प्लस 1 इंटू वन। क्लियर है जी। तो ये आप यहां पर क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं ब्रैकेट के अंदर। अब सॉल्व करते हैं, सेकंड रो आएगा तो सेकंड रो पर आएंगे, तो 3 into one, 3 into one and second element और इस कॉलम का सेकंड, तो बीच में पहले प्लस का साइन इंटू माइनस वन। ठीक है जी। अब आगे सॉल्व करते हैं इसी तरीके से, 3 into minus two and plus four into one. चलिए अब यहां पर हम ट्रांसपोज करते हैं मैट्रिक्स का, तो उसका ट्रांसपोज अगर आप करेंगे तो जो ये रो है ये कॉलम में आ जाएगा, तो ये वन माइनस टू हो जाएगा, और जो ये रो है ये भी कॉलम में आ जाएगा, सेकंड कॉलम में चला जाएगा, माइनस वन और वन हो गया। क्लियर है जी। और इस तरीके से यहाँ पर हम करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, 2 और 1, जो ये रो है ये कॉलम बन जाएगा और ये रो भी ये क्या बन जाएगा आपका, ये कॉलम बन जाएगा। क्लियर है जी, समझे? हम्म, क्लियर है? अच्छा ये क्या हुआ भैया, स्क्रीन ब्लैक मतलब कि कैमरा की बैटरी गई, लेकिन बिल्कुल मत पैनिक होइए, एक मिनट का टाइम दीजिए, वापस स्क्रीन आपकी आ जाएगी, बस एक मिनट का वेट करें आप। हम्म, हाँ जी देखेंगे, चलिए जी आगे वापस लौट करके आपके पास। जी आपसे दूर कहाँ जाएँगे बताइए जरा, आप, आप इतने प्यारे बच्चे हो, बस आप डर जाते हो कि सिलेबस का पूरा होगा। हाँ जी देखिए जरा, अब यहाँ पे मोटा मोटा लिख रहे हैं तो जगह ले रहा है, पतला लिखते हैं हम, ठीक है। आइए जी सॉल्व करते हैं इसको। तो क्या आएगा हमारे पास में, सबसे पहले ये हमारे पास में क्या हो जाएगा टू, और ये आपके पास में माइनस वन हो जाएगा तो वन बचेगा। डायरेक्ट लिख दूँ भाई, अगर डायरेक्ट में किसी बच्चे को प्रॉब्लम है तो बता दीजिएगा, ठीक है। माइनस फोर और प्लस आपका वन, तो ये आपका क्या हो जाएगा माइनस का थ्री, ठीक है जी। यहाँ पर आपका थ्री और ये माइनस फोर, तो माइनस का वन होगा, और इस तरीके से आपका माइनस सिक्स और प्लस फोर, तो आपके पास में माइनस टू हो जाएगा। क्लियर है जी? इस बात को समझे या नहीं समझे? अगर किसी बच्चे को प्रॉब्लम हो या पूरा ही बता दूं मैं बच्चे, देख लीजिए यार, हर तरीके के बच्चे होते हैं, कई बार पैनिक हो जाता है, तो उससे अच्छा कि बता देता हूँ। ये खैर छोटी सी बातें आपको पता ही होंगी। दो और ये माइनस का साइन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस वन, ठीक है। ये आपका माइनस का साइन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस फोर और ये प्लस वन। यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो ये आपका थ्री का थ्री रहेगा, माइनस फोर हो जाएगा, ये माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो ये आपका माइनस सिक्स हो गया और ये आपका प्लस फोर हो गया। क्लियर है जी, समझे कुछ इस तरीके से। और इसके ऊपर क्या करना आपको फाइनली आपको, अच्छा ये ब्रैकेट यहाँ लगाया नहीं था मैंने, ट्रांसपोज करना है, जो भी रिजल्ट आएगा उसका हमें ट्रांसपोज करना है। इक्वल्स टू, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे आप तो यहाँ पर आपके पास में फर्स्ट रो का उसका first column, first element first के साथ में वन इंटू टू, तो लिख दो वन इंटू टू, फिर प्लस का साइन, क्योंकि जब तक रो के सभी एलिमेंट का उसके कॉलम के सभी एलिमेंट के साथ रिलेशन आ जाए तो प्लस चलता रहेगा, हर नेक्स्ट एलिमेंट के साथ से पहले प्लस। तो यहाँ पर आपके पास में फिर क्या आया ये, यहाँ पर आपके पास में आया माइनस वन और इंटू आपके पास में आया वन। अब इसी तरीके से आप फर्स्ट रो का आप सेकंड कॉलम के साथ में, तो आपके पास में आएगा यहाँ पर वन इंटू थ्री, फर्स्ट के साथ में वन, और इसके बाद प्लस सॉल्व करेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, minus one into minus one into आपका फोर। क्लियर है जी। और आपके पास में यहाँ पर आगे चलते हैं हम, यहाँ पर इसका minus two, minus two multiply by क्या होगा आपका, मल्टीप्लाई बाय आपका टू होगा, देन आपका अगेन प्लस और ये आपका वन इंटू वन हो गया। अब आपके पास में minus two and multiply by three plus और ये वन इंटू आपका फोर हो गया। पहले सिखा चुका हूँ मल्टीप्लाई करने के लिए। आगे हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये मेरे पास में जो मैट्रिक्स बचा ये क्या बचा मेरे पास में वन बचा और ये मेरे पास में माइनस थ्री बचा और यहाँ पर मेरे पास में माइनस वन बचा और ये मेरे पास में माइनस टू बचा। ये फाइनली मेरे पास में एक मैट्रिक्स बचा हुआ है। यहाँ सॉल्व करते हैं जी, तो आपके पास में डायरेक्ट क्या कर देता हूँ मैं, या आपका माइनस वन हो गया या आपका प्लस टू हो गया, तो दो में से आपका एक गया तो आपके पास में क्या बचेगा, आपका एक बचेगा। इधर देखते हैं अगर आप तो तीन और ये माइनस चार, तो यहाँ पर आपके पास में प्लस तीन और माइनस चार, चेक करते हैं उसको। चलिए ये देखते हैं पहले चार और आपके पास में एक। अच्छा इसका ट्रांसपोज भी तो करना है अभी हमें, किसका, इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज भी करना है अभी। हाँ जी, तो आपके पास में क्या बचा यहाँ पर, आपके पास में तीन और आपके पास में माइनस चार, तो माइनस का एक बचा, माइनस चार और प्लस एक माइनस तीन हुआ, और यहाँ पर माइनस छह और प्लस चार, तो आपके पास में माइनस का दो हुआ। क्लियर है जी। तो अभी तो ये इक्वल नहीं हुआ। क्लियर है, क्यों इक्वल नहीं हुआ, क्योंकि इसका अभी ट्रांसपोज करना बाकी है, क्योंकि ट्रांसपोज करना है ना इसका, तो इसका अगर मैं ट्रांसपोज कर दूंगा तो क्या आएगा मेरे पास में, one minus three minus one and minus two. Transpose करने के बाद ये आएगा एंड इसको सॉल्व करेंगे तो one minus one and minus three and minus two. तो बताइए दोनों इक्वल हुआ या नहीं हुआ, बिल्कुल दोनों इक्वल हुआ। तो यहां पर आपका प्रूफ हो जाता है कि पहले ट्रा-, हाँ तो मैंने बिल्कुल पहले ट्रांसपोज ही किया है इसको। देखिएगा अगर आप वन माइनस टू है तो मैंने पहले करा वन माइनस टू, क्लियर है जी। माइनस वन एंड वन है तो मैंने करा माइनस वन, तो पहले मैंने ट्रांसपोज ही किया है। क्लियर जी। इसका ट्रांसपोज करना रह रहा था, वो कर दिया हमने, पहले मल्टीप्लाई देन उसके बाद ट्रांसपोज, लेफ्ट हैंड साइड, बिल्कुल सही। क्लियर है, समझ में आ गया आपको? क्लियर है जी। कोई डाउट किसी बच्चे को तो जरा पूछ लीजिए। आगे बढ़े, find the adjoint of matrix A. चलिए पहले मैं आपको यहां पर सिमेट्रिक मैट्रिक्स के बारे में बताना चाहूंगा कि सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होता है। देखिएगा सिमेट्रिक मैट्रिक्स की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि सिमेट्रिक मैट्रिक्स किसे हम कहेंगे। बच्चे सिमेट्रिक मैट्रिक्स वो होता है जिसके साइन को अगर आप एक बार चेंज कर दोगे, जैसे कि आपके पास में क्या है, एक दो और दो और एक, मान लो कि आपके पास में ए मैट्रिक्स ये है, मैं ट्रांसपोज कर रहा हूँ, मैं इसका ट्रांसपोज कर रहा हूँ, तो चलिए वन टू एंड टू वन का मैं यहाँ पर ट्रांसपोज कर रहा हूँ, तो ए ट्रांसपोज क्या रिजल्ट आएगा, ये मेरा आएगा वन, ये जो रो है कॉलम बन जाएगा वन टू एंड ये आपका टू वन। तो अगर आप देखेंगे, अपने कंपेयर कीजिए अपने ए मैट्रिक्स के साथ में दिस वन, और आप ट्रांसपोज मैट्रिक्स के साथ में आप कंपेयर कर, दोनों सिमिलर है या कुछ चेंज आया, कोई चेंज नहीं आया। तो जब आपका ए मैट्रिक्स और इसका ट्रांसपोज करने के बाद कोई फर्क नहीं पड़ता, वही रहता है। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं क्या, इसी को हम सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहते हैं। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स आप समझ गए। अब चलिए नेक्स्ट हम पढ़ते हैं क्या स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होता है। कभी कभी वर्ड्स ऐसे आ जाते हैं तो बच्चा सोचता है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ये क्लियर है आपको? अब मैं किसका एक एग्जांपल लिखूँगा, zero five seven zero five seven zero and zero, clear है जी? Three minus five minus seven and minus three, clear है जी? मैं इसका एग्जांपल लिख रहा हूँ, किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो जरूर पूछें। अब देखिएगा ये क्या है, ये मेरे पास में एक ए मैट्रिक्स है, ठीक है जी। अब मैं क्या कर रहा हूं यहां पर, इसका मैं कर रहा हूं यहां पर ट्रांसपोज। तो ट्रांसपोज करेंगे तो अगर आप देखेंगे क्या कि आपके पास में जो zero five seven minus five zero five seven minus five zero and three और आपके पास में minus seven minus three and zero, इसका ट्रांसपोज करने की मैं बात कर रहा हूं तो क्या रिजल्ट आएगा जरा चेक करते हैं। ए ट्रांसपोज, तो अगर आप देखते हैं ट्रांसपोज जो ये रो है कॉलम बन जाएगा तो जीरो पाँच और ये सात हो जाएगा, ये रो है कॉलम बन जाएगा माइनस पाँच जीरो और तीन हो जाएगा, ये रो भी कॉलम बन जाएगा minus seven minus three and zero हो जाएगा। मेरी बात समझे? तो ये ए ट्रांसपोज आ गया। अब यहाँ पर थोड़ा सा आप कंपेयर कर लीजिए, आप जरा अपने ए मैट्रिक्स को देखें बड़े ध्यान से और बड़े प्यार से, ठीक है, और आप जरा अपने ए ट्रांसपोज, उसके ट्रांसपोज को जरा प्यार से देखें, क्या आपको नजर आ रहा है यहाँ पर? हर एलिमेंट का साइन, सब पूरा मैट्रिक्स वही है, बस हर एलिमेंट का साइन क्या हो गया, चेंज हो गया। क्लियर है?
कोई बात नहीं, मैंने अब आपको सिमेट्रिक मैट्रिक्स के बारे में वहां पर ट्रांसपोज बताना पड़ता है मुझे, इसलिए वहां पर मैंने होल्ड कर लिया, ठीक है, क्योंकि ट्रांसपोज के आदि पता लगता है, तो इसलिए मैंने आपको ट्रांसपोज के बाद बताया ये बातें। हाँ जी, तो यहां पर आप देखेंगे ए ट्रांसपोज मैट्रिक्स आपके पास में है, तो आप क्या देख रहे हैं, ए मैट्रिक्स और ट्रांसपोज करने के बाद जो बना मैट्रिक्स, उसके बीच में एलिमेंट्स तो सारे वही हैं, बस उसके साइन चेंज हो गए। अगर ये आपका, खैर जीरो का तो कोई साइन नहीं होता है, प्लस माइनस उसका कोई साइन लगाना नहीं चाहिए, ठीक है, न्यूट्रल होता है। फाइव प्लस का तो यहाँ माइनस का, सेवन प्लस का तो यहाँ माइनस का, थ्री प्लस का तो यहाँ माइनस का, यहाँ माइनस फाइव है तो प्लस फाइव, यहाँ माइनस सेवन है तो प्लस सेवन, माइनस थ्री है तो थ्री। तो बेसिकली क्या हो गया, अगर आपका, अगर मैं बताऊं यहाँ पर, तो आप अगर यहाँ से माइनस का साइन अगर आप कॉमन ले लें, जैसे कि आपके पास में क्या है ए ट्रांसपोज, तो ए ट्रांसपोज इक्वल्स टू, एक तो पहले रो से माइनस का साइन कॉमन ले लें, दूसरे रो से माइनस ले लें, तीसरे रो से माइनस कॉमन ले लें, तो अंदर आपका क्या बचेगा, अंदर आपके साइन चेंज हो जाएंगे। पहले रो से करोगे तो ये आपके पास जीरो का साइन नहीं, ये फाइव और ये हो जाएगा आपका सेवन, और सॉल्व करेंगे तो आपका हो जाएगा ये फाइव माइनस का साइन चेंज हो जाएगा ना, ये आपका जीरो और ये हो जाएगा थ्री, और ये आपके पास में क्या हो जाएगा, ये आपका minus seven and minus three and zero. Clear है जी? तो अब आपका बिल्कुल सिमिलर मैच हो गया। इट मीन्स कि आपके इसकी कंडीशन क्या है कि A matrix equals to A transpose, बस इसके आगे क्या साइन आ गया आपका, माइनस का साइन आ गया। क्लियर है जी? समझ में आया या नहीं आया? तो कभी भी ए मैट्रिक्स को ट्रांसपोज करने का बिल्कुल सेम मिलता है तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स, और उसके उसके एलिमेंट के साइन चेंज हो जाते हैं तो उसको बोलते हैं स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स। ये बात आपको समझ में आपको आई या नहीं आई बताइए जरा। क्लियर है? अब मैं आता हूं किसके ऊपर, find the adjoint of matrix A. हम इसके एडजॉइंट के ऊपर आते हैं। चलिए मैं इसके एडजॉइंट के ऊपर आता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको यहां पर एक काम देता हूं कि आप इसका कोफैक्टर निकालिए। कोफैक्टर निकालना सिखाया था मैंने आपको। चलिए आप इसका कोफैक्टर निकाल लीजिए। अगर आपने कोफैक्टर निकाल लिया तो एडजॉइंट आपके लिए बहुत आसान है। हाँ जी, चलिए अब सामने देखेंगे। आज तक होता क्या है प्रैक्टिकल में, आपको पता ही है जी कि प्रैक्टिकल कितनी आसानी से आप लोगों ने निकाला है अपने जीवन में। हाँ जी, find the adjoint of matrix A. चलिए एडजॉइंट, मैं एडजॉइंट की बात बाद में करूंगा, पहले मैंने कहा था कोफैक्टर निकालो, और कोफैक्टर से भी पहले चलिए अगर बात आपके मन की है तो बिल्कुल करेंगे, पहले हम माइनर निकालेंगे, ठीक है। नहीं भी निकालो तो भी चल जाएगा, बट पेपर में मार्क्स मिलते हैं हर एक स्टेप के, तो आपको मैं क्या कहूंगा कि माइनर आपको निकालना चाहिए। तो माइनर आपके पास में क्या निकालेंगे, वन वन निकालेंगे। क्लियर है जी? आप इस, मैं इस रो को फॉलो कर रहा हूं।
ठीक है, तो माइनर मैं वन वन निकाल रहा हूं, तो आपको मालूम है कि अगर मैं फर्स्ट जिस एलिमेंट को लो उसका रो डिलीट हो जाता है, उसका कॉलम डिलीट हो जाता है। इस एलिमेंट को लिया तो इसका रो डिलीट हो जाएगा और इसका मैंने इस एलिमेंट को लिया तो इसका रो डिलीट हो जाएगा और इसका कॉलम डिलीट हो जाएगा। तो जो मेरे पास में बचेगा वो बचेगा आपका जीरो थ्री वन और टू। क्लियर है जी, मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है। आगे हम सॉल्व करते हैं इसको, चलिए सॉल्व भी कर लेते लगे हाथ। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो और आपके पास में माइनस, आपके पास में क्या जाएगा थ्री एंड माइनस थ्री इसका रिजल्ट रहा। मैं बात करता हूं यहां पर किसके, एम वन टू की, मतलब कि मैं फर्स्ट रो के सेकंड एलिमेंट की बात कर रहा हूं। तो इस बार क्या होगा, इस बार आपका यही रो डिलीट होगा और ये कॉलम डिलीट हो जाएगा। तो आपके पास में जो बचेगा वो क्या बचेगा इस केस में, माइनस वन फोर, क्योंकि इसमें ये डिलीट होगा, मैं थोड़ा सा कलर चेंज करता चला जाता हूँ, ये डिलीट होगा और ये डिलीट होगा इसका, तो क्या बचेगा आपके पास में माइनस वन और फोर, और इसके साथ साथ में आपका बचेगा वन और टू। चलिए सॉल्व करते हैं इसको, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा माइनस टू एंड आपके पीछे माइनस तो लगाना लगाना है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा फोर, तो क्या आ गया आपका माइनस का सिक्स आ गया। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर एम वन थ्री अगर मैं निकालता हूँ यहाँ का, क्लियर है जी, तो एन एम वन थ्री अगर मैं इस मैट्रिक्स का कैलकुलेट करता हूँ तो देखिए क्या आता है कि अगर मैं यहाँ पर इस चीज को कैलकुलेट कर रहा हूँ, इसको फोकस कर रहा हूँ, तो इसका रो इसका कॉलम जाएगा, तो मेरे पास में क्या बचेगा, मेरे पास में बचेगा minus one four and zero और थ्री। तो इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा मेरे पास में minus three and minus zero, then minus three आया। क्लियर है जी, मेरी बात समझे या नहीं समझे? अगर मैं बात करता हूं यहां पर, ये मेरे पास में माइनर आपके पास में आ गया। अब मैं यहां पर बात किसकी करूं, बात करते हैं यहां पर हम, ये देखते रहिएगा क्वेश्चन, कंफ्यूज मत होइएगा। माइनर टू वन की मैं बात कर रहा हूं, मैं इस एलिमेंट की बात कर रहा हूं, तो इसका रो जाएगा, इसका कॉलम जाएगा, तो क्या बचेगा मेरे पास में, मेरे पास में बचेगा टू थ्री थ्री टू। क्लियर है जी। अब अगर इसको मैं सॉल्व करता हूं तो क्या सॉल्व होगा, ये क्या सॉल्व करके आएगा आपका चार माइनस नौ, चार माइनस नौ इक्वल्स टू माइनस का फाइव आएगा। क्लियर है, दिखे, दिख रहा है आपको, विजिबिलिटी है। एम टू टू अगर मैं निकालता हूं तो मतलब कि मेरा कहने का मतलब है कि सेकंड रो सेकंड एलिमेंट निकालता हूं तो इसका कॉलम और इसका रो जाएगा, तो क्या बचेगा मेरे पास में वन फोर और थ्री और टू मेरे पास में बचेगा। सॉल्व करते तो क्या आएगा टू एंड माइनस ट्वेल्व, तो आपका माइनस का टेन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से मैं एम टू थ्री अगर कैलकुलेट करता हूँ तो मैं यहाँ पर सेकंड रो में थर्ड कॉलम, तो ये कॉलम गया, ये रो गया, तो क्या बचा मेरे पास में वन फोर टू थ्री। क्लियर है जी। एंड इसको सॉल्व करते हैं हम यहाँ पर तो क्या आ गया three minus eight and minus का फाइव आया आपके पास में। क्लियर है जी। और आगे हम बढ़ते हैं और अपनी कहानी में आगे हम क्या लेके चलते हैं, माइनर जो है थ्री वन।
थर्ड रो फर्स्ट कॉलम, ठीक है। इसको लेकर के चलेंगे तो जी ये रो जाएगा, ये कॉलम जाएगा, तो क्या बचा हमारे पास में two zero three one, two zero three one, clear है। इसकी वैल्यू क्या आएगी, थोड़ा सा डार्क आगे व्हाइट कलर लेके चलते, वैल्यू क्या आएगी यहाँ पर टू माइनस थ्री, तो आपके पास है माइनस का वन वेज की वैल्यू आएगी। और हम यहाँ पे लेके चल रहे हैं एम थ्री टू, तो इसका जो क्या आएगा एम थ्री टू, तो इसको अगर हम ये डिलीट करते हैं, ये डिलीट करते हैं, तो मेरे पास में आता है one minus one, one minus one, और इस तरीके से थ्री और वन। सॉल्व करेंगे इसको तो वैल्यूज क्या आएगी यहाँ पर वन और माइन, ये देखिए लिख देता हूँ वन माइनस, गुणा करने पर ये माइनस थ्री आ रहा है तो क्या हो जाएगा ये प्लस हो जाएगा, तो आपके वन प्लस थ्री तो फोर आपका आ जाएगा। क्लियर है जी। अब आगे सॉल्व करते हैं हम यहाँ पर एम थ्री थ्री को अगर लेके चलते हैं तो एम थ्री थ्री लेके चलेंगे तो दिस वन, तो ये कॉलम गया, ये रो गया, तो आपके पास में क्या बचा यहाँ पर, आपके पास में वन माइनस वन बचा और टू आपका और जीरो बचा। मैं पहले ऑलरेडी समझा चुका हूँ ये, तो जीरो और ये आपके पास में जीरो माइनस और ये आपके पास में माइनस का टू आएगा, तो ये आपका प्लस का टू बन जाएगा। क्लियर है जी। अब आपको पता है कि आपके ने सारे माइनर कैलकुलेट कर लिए हैं, तो आपको फैक्टर में क्या किस बात की चिंता आपकी। चलिए मैं कोफैक्टर के बारे में बात कर लेता हूँ, थोड़ा सा मुझे स्पेस चाहिए और इसी पेज पे मैं करना चाहूँगा। बस ये विजिबिलिटी अगर आपको मोबाइल फ़ोन में इसको दिक्कत करे बता देना भैया, क्लास आगे प्रॉब्लम क्रिएट कर देगी। ठीक है, समझ में आया आपको ये? हम्म, चलिए बात करते हैं अब हम किस चीज़ की बात हम करेंगे यहाँ पर कोफैक्टर की। क्लियर है। तो कोफैक्टर की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर फर्स्ट वाले की कि वन वन, तो कोफैक्टर देखिएगा ये पॉजिटिव है तो को फर्स्ट साइन का चेंज आएगा, पॉजिटिव है तो no change minus three. Clear है। कोफैक्टर वन टू, क्लियर है जी, कोई डाउट? क्या कह रहे हैं, two minus two M three one में माइनस थ्री वन में कह रहे हैं आप टू माइनस, अच्छा सॉरी जी टू माइनस जीरो, सॉरी शक्तिमान, देखिए कैसे कैसे गलती हो ही जाती है। ठीक है, तो टू और आपका ये माइनस का हो जाएगा जीरो, तो आपका टू ही रहेगा। ठीक है, तो सॉल्व करते हैं यहाँ पर हम वन, आपके कोफैक्टर वन और टू का, तो वन और टू का अगर हम कोफैक्टर यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं तो ये बस साइन चेंज करना है, वो तो माइनस सिक्स है ही ना आपका, तो ये आपका साइन चेंज हो जाएगा अगर जिसका ओड होगा, जिसका ओड प्लेस है साइन चेंज हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा। ठीक है, कोफैक्टर वन थ्री, तो ये तो इवन है तो कुछ भी चेंज नहीं होगा, आपका ये माइनस का थ्री रहेगा। ठीक है, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके पास में कोफैक्टर टू वन, तो टू वन आपके पास में यहाँ पर क्या आ रहा है आपका माइनस फाइव, तो ये आपके पास में ओड है तो साइन चेंज होगा तो मैं फाइव लिखूंगा। और कोफैक्टर टू टू, ये इवन है तो मैं कुछ भी चेंज नहीं करने वाला, जो है सो उसको लिख दूंगा। और कोफैक्टर टू थ्री ओड आ गया ये, तो यहाँ पर तो भैया मैं चेंज करने वाला हूँ, माइनस फाइव है तो मैं यहाँ पर फाइव लिखूंगा। इसके बाद जो है दिख रहा है इसका पे, इस पे तो दिख नहीं रहा भैया, आपको पहले बोलना चाहिए था। कोफैक्टर थ्री वन, अब देखिए इवन है तो मैं कुछ भी चेंज नहीं करने वाला, आपका टू ही रहने वाला है। कोफैक्टर थ्री टू, ये आपका ओड आ गया तो मैं बिल्कुल चेंज करूंगा, फोर है तो माइनस का फोर लिखूंगा। और थ्री थ्री, ये इवन है तो मैं कुछ भी चेंज नहीं करने वाला, टू का टू ही रहेगा। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? अब आप एक काम करें, यहाँ पर क्या काम करें जरा देखें आप, मैं इसका फॉन्ट भी चेंज करूंगा इस बात को लिखने के लिए। मैंने क्या बोला, एडजॉइंट ऑफ ए, क्लियर है? तो मैं आपसे एडजॉइंट ऑफ ए की बात कर रहा हूं, वो कैसे निकलेगा उसकी बात कर रहा हूं। तो बस आपका जो ये कोफैक्टर वन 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 है ना, ये, ये तो खैर एक ही रो है ना, ये पूरा रो है ना, first row first element, first row second element, first row third, इस रो को कॉलम में डाल दो। कॉलम में डाल दो का मतलब क्या हुआ, इसको एज इट इज ऐसे लिख दो, ये तो रो है खैर, तो माइनस थ्री और सिक्स एंड माइनस थोड़ा ठीक है, तो क्या आएगा माइनस थ्री सिक्स और आपका माइनस का थ्री। क्लियर है जी? और इसी तरीके से ये रो है ना सेकंड पूरा, इसको कॉलम में ही लिखना है आपको, क्या five minus ten and five, clear है? और इसको अगर आप देखेंगे two minus four and two, ये इसको ही हम कहते हैं एडजॉइंट ऑफ ए। जब बच्चे आपको कोफैक्टर निकालना आ गया था तो एडजॉइंट में कोई दिक्कत नहीं है, बट ये पहला रो है इसको कॉलम बना दो पहला, ये सेकंड रो है सारा का सारा इसको सेकंड कॉलम बना दो, ये थर्ड रो है इसको आप थर्ड कॉलम बना दो। क्लियर है जी? कोई डाउट किसी बच्चे को तो प्लीज पूछें। तो अब आपको उम्मीद करता हूं कि आपको एडजॉइंट ऑफ ए भी बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। आपसे इस बात की मैं पूरी अपेक्षा करता हूं, पूरी उम्मीद करता हूं। क्लियर है जी? सर शीट का कलर चेंज कर दो। हाँ ये, ये हुई ना बात, बच्चा क्या कर रहा है सर शीट का कलर चेंज कर दो, तभी मैं यार सोचा था यार मेरे बच्चे इतने देखो क्या निखर के आया, बताओ कौन सा ये रखें ग्रीन, नहीं इस पे मजा नहीं आ रहा है, इस पे इसी पे ठीक लग रहा है। क्लियर है जी? कोई डाउट किसी बच्चे को? हाँ बिल्कुल सही, कोफैक्टर को ट्रांसपोज कर दो। नहीं ट्रांसपोज तो होता है सिंपल मैट्रिक्स का ट्रांसपोज कर देना, बट कोफैक्टर का ट्रांसपोज कर देना ये एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स कहलाता है। क्लियर है जी, बात समझे?
अब देखिएगा आपके लिए क्या है। खैर ये एक सवाल है जिसमें आपसे बोल रहा है, क्या बोल रहा है, एडजॉइंट ऑफ ए निकालने के लिए आपसे कह रहा है। तो खैर आपके लिए कोई बड़ी समस्या नहीं होनी चाहिए। क्या आप बोलोगे सर ये क्या है, यार उसको छोड़ दो, आप अपने हिसाब से देखो। आप एम वन वन क्या होगा, इसको ले रहे हो तो ये तो डिलीट, ये डिलीट, तो क्या आएगा आपका ए टू टू, क्लियर है। और आपका एम वन टू क्या आएगा, मतलब इसको लेके चल रहे हो तो ये डिलीट, ये डिलीट, तो क्या आएगा आपका ए टू वन आएगा। और बात करते हैं अगर मैं कोफैक्टर की बात करूं तो कोफैक्टर वन वन क्या हो जाएगा, कोफैक्टर वन वन तो ये पॉजिटिव है तो ये तो चेंज नहीं होगा ना, तो ये आपका ए टू टू होगा। और कोफैक्टर वन टू क्या हो जाएगा, तो ये आपका माइनस ए टू वन हो जाएगा। क्लियर है जी, बात समझे या नहीं समझे? तो ये आपको अगर अरेंज करेंगे तो इसको आप कैसे अरेंज करेंगे कोफैक्टर को, आपका ये तो फर्स्ट रो है बट कॉलम में, तो आपका यही कॉलम तो आएगा। देखिए जरा ए टू टू और माइनस ए टू वन, और उसी तरीके से अगर आप सेकंड को लेंगे तो ये खत्म, ये खत्म, तो आपके पास में क्या आ जाएगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? चलिए मैं कोफैक्टर की बात कर लेता हूँ डायरेक्ट। कोफैक्टर किसकी, टू वन की, तो ये भी जाएगा और आपका ये भी जाएगा, तो क्या बचेगा आपका ए वन टू बचेगा, और ये आपका है तो ये नेगेटिव आएगा। क्लियर है? कोफैक्टर टू टू की अगर मैं बात कर देता हूँ, इट मीन्स कि मैं इसकी बात कर देता हूँ, इसका कोफैक्टर निकाल रहा हूँ, तो ये अपने रो को ले जाएगा, अपने कॉलम को ले जाएगा, तो क्या बचेगा आपका ए वन वन बचेगा, और ये पॉजिटिव कोई चेंज नहीं आएगा, तो ये आपको सेकंड पे आ जाएगा ना अगर आपका। तो ये वही तो चीज़ है कि अगर आप इसका एडजॉइंट ऑफ ए निकालोगे तो ये आएगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? कोई डाउट? हाँ जी, ये चीजें आपको प्रूफ करनी है कि verify that A into adjoint of A equals to determinants of A into I three. ये आइडेंटिकल ऑफ मैट्रिक्स होता है, आपको पता है कि इसके डायगोनल पे वन होता है, बाकी सारे एलिमेंट क्या होते हैं, जीरो होते हैं। तो बच्चे क्या आप यहां पर एडजॉइंट ऑफ ए निकाल सकते हो? ए मैट्रिक्स तो आपको दे दिया, क्या आप यहां पर एडजॉइंट ऑफ ए निकाल सकते हो? बिल्कुल आप निकाल सकते हो। क्या यहां पर आप ए मैट्रिक्स को एडजॉइंट ऑफ ए से मल्टीप्लाई कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। क्या आप यहां पर इसका डिटर्मिनेंट्स निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हो। और आई मींस क्या होगा बच्चे? I means one zero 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 one zero and zero zero one, ये आपका आई आ गया। डिटर्मिनेंट्स को आप आई से मल्टीप्लाई कर सकते कर सकते हैं। चेक करो क्या रिजल्ट आपका बराबर आ रहा है, बिल्कुल बराबर आपका आएगा। करके बताऊं या पहले आप करेंगे, आप ये बताइए जरा, पहले आप करेंगे? चलिए आप करिए अब इसको। हेलो, जिन स्टूडेंट ने कैट का कोर्स लिया हुआ है वो स्टूडेंट से मैं गवर्नमेंट जॉब के भी सभी फॉर्म भरवाऊंगा। अभी रेलवे की वैकेंसी आ रही है और एमटीएस का नोटिफिकेशन आ गया, मैं ये भी आपसे भरवाऊंगा, सब, सब कुछ भरवाऊंगा। आप एग्जाम में कैसे जाना है, फॉर्म कैसे भरना है, वो सब बताऊंगा, आपके बैच में बताऊंगा मैं, ठीक है। भरते रहना, अभी आपके पास पे छः आठ महीने हैं, अगर आप सीख जाएंगे, समझ जाएंगे चीज़ों को, तो आगे आपको डायरेक्शन मिल गया तो आप आगे उस पर काम कर पाएंगे भी। क्योंकि देखिएगा बिना अवेयरनेस के बिना है ना टैलेंट को दीमक खा जाती है। अगर आप पे अवेयरनेस नहीं है और आप पे कितना ही टैलेंट है तो वो मतलब समझिए वो दिमाग खा गई, उसका कोई आप यूटिलाइज कर ही नहीं पाएंगे। लेकिन अगर आपके पास में टैलेंट कम है बट आपके पास अवेयरनेस ज़्यादा है तो आप उससे जो है आप सक्सेस हो जाएंगे। तो अवेयरनेस बहुत ज़रूरी होती है। तो आप लोगों पे टैलेंट तो है लेकिन आप लोग थोड़े से चीज़ों को लेकर के अवेयर कम नजर आते हैं, इसलिए आप अवेयर होने की कोशिश कीजिए, करियर को लेकर के भी सोचना शुरू कीजिए। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पर क्या, हम बात करते हैं सबसे पहले एडजॉइंट ऑफ ए निकाल लेते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर हम फाइनली इसको क्या करेंगे, ए मैट्रिक्स हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। एडजॉइंट ऑफ ए निकाल रहा हूं मैं, डायरेक्ट मैं कोफैक्टर की बात कर लेता हूं, ठीक है, बाद में साइन चेंज कर देंगे इसका, नहीं तो अगर आप माइनस से निकालना चाह रहे हैं माइनस से निकाल लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। कि पेपर में तो हर एक स्टेप चेक होता है। तो माइनस वन वन, तो आप सॉल्व करेंगे, अगर आप वन लेंगे then this one this one जाएगा आपका, तो क्या जाएगा zero five one and six. आप थोड़ा डायरेक्ट करने की कोशिश करें आप, ठीक है। ये जीरो हो गया, ये आपके पास में माइनस का फाइव हो गया, पता लगा कैसे आया, मल्टीप्लाई करेंगे जीरो देन माइनस और फाइव वन जा फाइव, तो माइनस का फाइव ही रहेगा आपका, ठीक है जी, क्लियर है। अब बात करते हैं यहाँ पर हम वन टू, तो वन टू की अगर हम बात करते हैं तो अब हम इस दो को लेंगे, ठीक है। तो क्या आया two minus four and one and six, तो सॉल्व करेंगे तो बारह और ये आपका माइनस चार, लेकिन बीच में माइनस का साइन लगेगा तो ये प्लस का चार हो जाएगा, तो सोलह हो जाएगा। मैं फिर भी करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। ये बारह माइनस और ये क्या जाएगा माइनस का चार, तो प्लस को होकर के ये सोलह हो जाएगा, मैं ये कह रहा था आपसे, ठीक है जी। और आपका एम वन थ्री, तो यहाँ पर सॉल्व करते हैं इसको हम, तो आपके पास पे आपका two minus four zero and five आ जाएगा, तो आपके पास में दस और ये तो जीरो हो जाएगा, तो ये आपके पास में दस रहेगा। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर एम टू वन अगर आप लेते हैं तो बस यहाँ पर जिस आप जिस रो पे काम कर रहे हो उसके एलिमेंट को तो भूल ही जाओ, रहता वही है, आखिरी के दो, लास्ट के two, first and last and first two, वही ऑर्डर रहता है। जिस रो पे ले रहे हो उस रो का एलिमेंट खा जाओ, ठीक है, टू वन इसे एलिमेंट खा जाओ, तो आपके लास्ट के आपके क्या रहेंगे दो। क्लियर है मेरी बात? जैसे टू ले रहे हो अगर आप तो ये जाएगा ये जाएगा, तो क्या चाहिए लास्ट के टू रहेगा आपका। क्लियर है? तो आपका one five and three six, clear है जी, समझे? तो आप सॉल्व करेंगे इसको तो छः माइनस आपका आ जाएगा पंद्रह, तो आपके पास में आ जाएगा माइनस का नौ। क्लियर है जी? और यहाँ पर एम टू टू अगर आप सॉल्व करते हैं तो आपके पास में ये आपका आ जाएगा two minus four, two minus four and one and six, तो सॉल्व करेंगे बारह और फिर वही बात आपकी माइनस आपके पास में यहाँ पर चार आ जाएगा, तो इस तरीके से आपका ये सोलह रहेगा। और यहाँ पर एम टू थ्री अगर हम सॉल्व कर दें तो एम टू थ्री में आपके पास में दिस वन अगर आप करेंगे तो ये जाएगा ये जाएगा, तो आपका two minus four and one and five आपका आएगा और ये टेन हो जाएगा एंड माइनस आपके पास में ये माइनस का फोर हो जाएगा, तो सॉल्व करेंगे तो ये आपका फोर्टीन हो जाएगा। क्लियर है जी? और इसी तरीके से मैं यहाँ पर क्या निकालने जा रहा हूँ, एम थ्री वन। तो अगर आप एम थ्री वन निकालते हैं तो अब आपके पास में क्या रहने वाला है, वन जीरो वन ज़ीरो थ्री वन. तो सॉल्व अगर आप इसको करेंगे तो आपके पास है वन, ये तो जीरो हो जाएगा, तो आपके पास सिर्फ वन बचेगा। तो एम थ्री टू अगर आप निकालते हैं तो आपके पास में टू टू और आपके पास में थ्री वन बचेगा। क्लियर है जी? क्या बचेगा आपके पास में? टू टू और आपके पास में थ्री वन बचेगा। तो सॉल्व करेंगे टू एंड माइनस का आपके पास में सिक्स, तो माइनस का फोर आएगा। और आप ये बात समझ में आ रहा है आपको कैसे गुणा करेंगे? माइनस का दो गुणा करेंगे माइनस का, सॉरी गुणा करेंगे दो और माइनस छः, तो क्या आ जाएगा आपका माइनस का चार। ठीक है जी। सर टू फोर होगा, ट्वेंटी फोर होगा सर, टू टू, चलिए देख लीजिए, चेक लीजिए टू टू, तो आपके पास में two two second row second column this one, ये जाएगा ये जाएगा, तो टू, अच्छा जी ये गड़बड़ पकड़ लिया मैं, two two, two minus four and three and six होगा, सॉरी गड़बड़ पकड़ लिया हमने, थ्री एंड सिक्स होगा, तो ये आपका क्या हो गया बारह एंड माइनस, और आपके पास में ये हो जाएगा बारह, और ये आपका होगा, कहीं ना कहीं गड़बड़ हो ही जाती है, चौबीस। ठीक है जी, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर किस चीज़ की, थ्री थ्री की। तो अगर आप थ्री थ्री ले रहे हैं तो आपका थर्ड रो थर्ड एलिमेंट, तो आपका ये रो जाएगा और आपका अपना ये कॉलम जाएगा। अगर मैं इसकी बात कर रहा हूँ तो टू टू वन जीरो, तो करेंगे टू टू वन जीरो। ठीक है जी, अब सॉल्व करेंगे इसको तो क्या जाएगा जीरो और माइनस टू, तो आपका माइनस का टू रहेगा। बात करते हैं हम कोफैक्टर की, तो कोफैक्टर को वर्टिकली लिखो तो आपके लिए कुछ ट्रांसपोज जैसा कुछ आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगी। क्लियर है? तो मैं यहीं पे लिख देता हूँ cofactor one one, cofactor one two, cofactor one three. ठीक है, चलिए ये क्या है, पॉजिटिव है तो नो चेंज, नेगेटिव है तो साइन चेंज हो जाएगा, तो सोलह है तो माइनस का सोलह, और यहां पर आपके पास में पॉजिटिव है तो नो चेंज, तो दस का दस। क्लियर है जी। अब आइए बात करते हैं कोफैक्टर वन टू की। तो चलिए सॉरी कोफैक्टर टू वन की, तो टू वन की अगर मैं बात करूं यहां पर तो आपके पास में ऑड है तो साइन चेंज होगा, तो ये माइनस नाइन है तो क्या हो जाएगा, ये नाइन हो जाएगा। कोफैक्टर टू टू, ये इवन है तो नो चेंज होगा, तो क्या है चौबीस का चौबीस ही रहेगा। और कोफैक्टर आपके पास में क्या रहेगा टू थ्री, तो आपके पास में ये ऑड है तो जरूर साइन चेंज होगा, टू थ्री का क्या आ रहा है फोर्टीन आ रहा है, तो यहाँ पर आपका माइनस फोर्टीन होगा। उसी तरीके से cofactor three one, cofactor three two and cofactor three three, आप इसको ऐसे लिखेंगे ना तो आपके लिए इजी रहेगा ये। चलिए इवन है तो नो चेंज करेंगे, ये वन है तो क्या रहेगा वन ही रहेगा, और ये ऑड है जरूर चेंज करेंगे, माइनस फोर है तो फोर जाएगा, ये इवन है तो नो चेंज होगा, माइनस टू का माइनस टू रहेगा। क्लियर है? तो एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स, तो adjoint of matrix A equals to क्या आया आपके पास में, आपको आपके पास में ये आपका आया minus five minus sixteen and आपका टेन और nine twenty four fourteen, nine twenty four minus का फोर्टीन और आपके पास में आया यहाँ पर one four and minus two. ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है? अब क्या कर रहा है, verify that A into adjoint of A. चलिए ए मैट्रिक्स क्या है जरा इसको देखना पड़ेगा। टू वन थ्री आपके पास में क्या है, ए मैट्रिक्स और आपका एडजॉइंट ऑफ ए। क्लियर है? ए मैट्रिक्स क्या है जरा बात कर लेते हैं हम ए मैट्रिक्स की पहले। ए मैट्रिक्स क्या है हमारे पास में, हमारे पास में यहाँ पर ए मैट्रिक्स है two one three, two one three, two zero one, two zero one और minus four five six, minus four five और सिक्स। क्लियर है? And adjoint of A matrix की बात करूं, क्लियर है जी? अब यहां पर एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स की अगर मैं बात करता हूं तो एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स क्या है, minus five nine one, minus five nine and one, ठीक है, और सोलह चौबीस चार, माइनस सोलह चौबीस चार, माइनस सोलह चौबीस और चार। और यहां पर देखें आपके पास में क्या आ रहा है, ये, ये आपके पास में आ रहा है दस माइनस चौदह और दो, दस माइनस चौदह और दो। क्लियर है जी? रीचेक कर लीजिए एक बार, दस माइनस चौदह और दो, दस माइनस चौदह दो, माइनस सोलह चौबीस और चार, माइनस चौबीस चार, माइनस पाँच नौ एक, माइनस पाँच नौ एक, ठीक है, क्लियर है। और ये आपसे क्या करने के लिए कह रहा है, A into adjoint of A equals to determinants of A into I equals to determinants of A और यहाँ पर आपके पास में आई, आइडेंटिकल मैट्रिक्स की बात कर रहा है ये। क्लियर है? तो चलिए डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए तो निकाल लेंगे, पहले आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं, देखते हैं क्या आएगा। चलिए डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए अगर आप निकालते हैं तो क्या रिजल्ट आपका रहने वाला है वो भी हम देख लेते हैं। क्लियर है जी? तो जो हमने पहले निकाला है उसी से चीजें काफी आसान होने वाली हैं। हमारे पास में डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए निकाल रहे हैं तो हम किसी एक चीज को लेकर कर सकते हैं सॉल्व, पूरा का पूरा हमें करने की रिक्वायरमेंट नहीं है उसमें। ठीक है जी, क्लियर है। डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए अगर हम इसका निकालते हैं तो देखिए किस तरीके से निकालेंगे। ए मैट्रिक्स तो मुझे पता ही है क्या है, टू, और इस तरीके से मैं यहां पर लूंगा zero five one six, then minus बीच का क्या है वन, और इस तरीके से मैं लूंगा टू माइनस फोर वन और सिक्स, और उसके बाद मेरे पास में क्या आएगा प्लस का थ्री, और डिटर्मिनेंट्स लेने के लिए मेरे पास में two minus four and zero and five. Clear है, बात समझे? तो ये डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए मैट्रिक्स निकाल रहा हूं, पहले आपको ये सॉल्व करना है।
उसके बाद जो रिजल्ट आपके पास में जो डिटर्मिनेंट्स आएगा उस रिजल्ट को आपको मल्टीप्लाई किससे करना है, आपका आपको 1 0 0 एंड 0 1 0 0 0 1। क्लियर है जी, ये बात समझ में आपको आई या नहीं? अब सॉल्व करते हैं। यहाँ पर हमारे पास में क्या है, टू इंटू माइनस फाइव, ठीक है। फर्स्ट आपको वही काम करना है, फर्स्ट आपके पास में तो फर्स्ट कॉलम शुरू हो जाओ, फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट से, और हर नेक्स्ट जब आप एलिमेंट पे जाओगे तो प्लस का साइन लगाओ, जब तक सारे रो सारे कॉलम से गले नहीं मिले थे, जब तक रो के सारे एलिमेंट्स कॉलम के सारे एलिमेंट से गले नहीं मिले थे, तब तक प्लस चलता रहेगा। तो आपके पास में क्या रहेगा, वन इंटू माइनस सिक्सटीन, इसके बाद प्लस थ्री इंटू टेन। क्लियर है जी, बात समझे या नहीं समझे? आगे आप सॉल्व करेंगे यहाँ पर तो आपके पास में two into nine plus one into twenty four and plus आपका three into fourteen, three into minus fourteen. Clear है जी। और इसी तरीके से फिर से ये जाएगा आपके पास में दो इंटू एक, टू इंटू वन एंड आपका one into four plus one into four और आपका three into two plus three into two. उम्मीद करता हूँ चीज़ें तो आपके लिए आसान होंगी, बट प्रैक्टिस कीजिए, थोड़ा टाइम आप, आप अभी प्रैक्टिस से सीखेंगे तो बात बनेगी। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। तो क्या हो जाएगा हमारे पास में two into minus five plus zero का जीरो रहने दो, जीरो आगे गुणा करके क्या ही कर लेगा। चलिए अब आपके पास आएगा one into ten, one into ten. आगे चलते हैं हम। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? ये आपको मैं इसको लेके चल रहा हूं। उसके बाद चलते हैं फिर से टू इंटू नाइन, जीरो क्या ही कर लेगा, zero plus one into minus fourteen. Clear है जी। आगे चलते हैं तो टू इंटू आपका one, two into one plus zero and plus अगर आप करेंगे तो one into two, one into two. Clear है जी। अब उसके बाद हम थर्ड रो को लेके चलते हैं। तो थर्ड रो में क्या आएगा मेरे पास में, माइनस का फोर, माइनस का फोर इंटू माइनस का फाइव है। अब यहाँ पर फिर से प्लस लेके चलते हैं और क्या है मेरे पास में फाइव इंटू माइनस का सिक्सटीन है और फिर से हम प्लस और क्या है सिक्स इंटू टेन है। आगे चल लेके चलते हैं तो माइनस फोर इंटू नाइन है प्लस फाइव इंटू ट्वेंटी फोर है और उसके बाद six into plus six into minus का फोर्टीन है। आगे माइनस फोर इंटू वन है, माइनस फोर इंटू वन है आपका, फाइव इंटू फोर है प्लस फाइव इंटू आपका फोर है एंड सिक्स इंटू आपका टू है, तो प्लस सिक्स इंटू आपका टू है जी। ये तो हमने इसका मल्टीप्लाई ही करा है। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? क्लियर है?
प्रूव हो गया है भाई, सही सौरभ कुमार का भैया बिल्कुल प्रूफ हो गया है। हाँ जी, अब देखेंगे अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो क्या आपके पास में चीजें आएंगी। गुणा करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का टेन माइनस आपका सोलह, ठीक है जी। और यहां पर अगर आप सॉल्व करते हैं प्लस थर्टी, क्लियर है जी। और इधर सॉल्व करेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, अट्ठारह प्लस चौबीस एंड माइनस का बारह। यहां सॉल्व करेंगे आप तो two plus four and plus six, clear है जी। इधर अगर आप सॉल्व करते हैं तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो आपका ट्वेंटी प्लस आपके पास में अस्सी, सॉरी प्लस अस्सी नहीं माइनस का अस्सी आएगा क्योंकि यहाँ पर एक सोलह माइनस का है, तो ट्वेंटी और ये आपका एट्टी, ये माइनस का हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास में क्या आएगा, प्लस का आपका सिक्सटी, क्लियर है। इसको सॉल्व करते हैं तो माइनस का छत्तीस प्लस सौ एक सौ बीस और ये माइनस का आपके पास में, ये समझ में आई नहीं आपको, चौरासी, एट्टी फोर, क्लियर है जी। कोई डाउट किसी बच्चे, कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहा हूँ भैया मैं, वो तो ठीक। टू फोर सिक्स, इसको सॉल्व करने लग गया यार मैं, इसको सॉल्व करने लग गया मैं, पीछे वाले को तो मैंने छोड़ भूल ही गया मैं। कोई बात नहीं प्यारे, हम बिल्कुल भी समय ख़राब नहीं करेंगे, इसको नीचे ले आते हैं, ठीक है जी। अब क्या आएगा मेरे पास में, minus four plus twenty and plus twelve, ठीक है। बीच वाला क्या क्या रह गया था हमारे पास में, ये रह गया था मेरे पास में माइनस का टेन, ये तो आपका प्लस टेन, ये आपका अट्ठारह और माइनस फोर्टीन, और यहाँ रह गया था हमारे पास में टू और प्लस टू, क्लियर है जी। अब सॉल्व करते हैं, राइट हैंड साइड के इक्वल लेके जाते हैं, तो ये मेरे पास में क्या आएगा, ये तो जीरो और ये हो गया पाँच, ठीक है, तो ये हो गया माइनस पाँच, जीरो में से मेरा गया माइनस पाँच, तो माइनस पाँच और दो, माइनस का दस बचा ये, ठीक है। माइनस का क्या आ गया ये मेरा वन, पहले ब्रैकेट के अंदर सॉल्व कर लेते हैं, तो क्या आएगा बारह और ये हो जाएगा मेरे पास में माइनस चार और पीछे फिर माइनस है, तो आपके पास में बस सोलह हो जाएगा ये, क्लियर है जी। तो आपके पास में क्या आ गया सोलह। मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ भाई, मैं बात समझिएगा, मैंने पहले ऑलरेडी बता रखा है आपको। यहाँ पर क्या आ जाएगा प्लस, ये तो आपके पास में, अ, दस और ये तो जीरो खत्म ही करो तो दस या तीस आपका आ गया डिटर्मिनेंट्स ऑफ दिस। अब आगे सॉल्व करते हैं इसको हम, ठीक है। देखिए जरा इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा मेरे पास में, मेरे पास में ये है छब्बीस और ये प्लस, तो मेरे पास में माइनस छब्बीस और प्लस तीस, तो मेरे पास में चार आएगा प्लस का। यहाँ पर मेरे पास में देखोगे तो बारह ही बचेगा, चौबीस में बारह गया तो बारह, अगर मैं इसमें दो दे दूंगा तो ये बीस हो जाएगा और ये तीस मेरे पास में आएगा। और यहाँ पर देखेंगे तो दस और दो ये मेरे पास में बारह आएगा, ठीक है। यहाँ देखेंगे तो ये तो जीरो ही हो गया, कहानी खत्म ही होगी। ये आपके पास में चार हो गया और यहाँ देखेंगे तो ये भी आपके पास में चार बचा, ठीक है जी। थोड़ा सा मैट्रिक्स बड़ा कर लेते हैं, यहाँ सॉल्व करेंगे तो ये मेरे पास में जीरो हो गया। क्यों? क्योंकि मेरे पास में बीस में से बीस गया जीरो। यहाँ पे अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये मेरे पास में क्या आएगा, अस्सी, और अस्सी में मैं यहाँ डाल दे, ये आपको हो जाएगा नब्बे, नब्बे एक सौ बीस, ये भी मेरे पास में बच्चे जीरो बन रहा है। सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर मेरे पास में क्या रहने वाला है, ये मेरे पास में बीस और तीस बत्तीस, बत्तीस में से मेरे पास में चार चला गया तो माइनस आपका अट्ठाईस आएगा, ये ये अट्ठाईस आ गया। क्लियर है जी, बात समझे या नहीं समझे? तो ये मेरे पास में आ गया आ, क्या, A into adjoint of A, clear है। और यहाँ पर मैं क्या करने वाला था, determinants of A multiply by this. तो मेरे पास में डिटर्मिनेंट्स क्या आएगा, मेरे पास डिटर्मिनेंट्स आएगा माइनस का दस एंड माइनस का सोलह, तो मेरे पास डिटर्मिनेंट्स क्या आएगा, चार आएगा। क्लियर है जी, बात समझे या नहीं समझे? तो मेरे पास में यहाँ पर डिटर्मिनेंट्स चार आया, एडजॉइंट ऑफ ए नहीं आया ये भी, आ, हाँ sorry, adjoint of A multiply matrix of A. तो क्या आएगा मेरे पास में यहाँ पर, ये माइनस का ट्वेंटी सिक्स प्लस थर्टी, और यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा मेरे पास में, चार आएगा। ठीक है, चार multiply by one zero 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 one zero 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 one. तो ये तो मेरे पास में चार चार का आ गया। गड़बड़ कहाँ पर क्या हो रही है, पूरे कंडीशंस को लगाया हमने, determinants of A multiply by I three, verify that A into adjoint of A equals to determinants of A into I, M C three three minus दो आएगा, तो सी सी माइनस दो ही लिख रखा है मैंने। ओहो अच्छा नहीं, माइनस दो ही तो लिख रखा है मैंने आपको, कहाँ गड़बड़ हुई है फिर भाई साहब, कहाँ नहीं? अच्छा इतनी बाद में बताओगे आप। यहाँ पर आपका क्या आना था, माइनस दो आना था आपका ये, ठीक है जी, क्लियर है। अब ये माइनस दो आएगा तो यहाँ पर भी गड़बड़ होगी आपकी, कि पहले तो फर्स्ट के साथ में था, फिर इसका सेकंड रो का सेकंड साथ में, थर्ड का साथ थर्ड में था, तो यहाँ पर आपके पास में गड़बड़ हो जाएगी, ये आपके पास में माइनस बारह आएगा यहाँ पर, और ये चार आएगा। क्लियर है जी। तो आपके पास में क्या आया, और भी कहीं पे ये चीज़ें गड़बड़ होंगी फिर माइनस बारह के साथ में, क्योंकि माइनस दो है ना आपका, हर बार आपकी गड़बड़ होगी, क्योंकि यहाँ पर भी मैं इसके साथ में गया था लास्ट में, तो ये माइनस दो ये क्या हो जाएगा मेरे पास में, ये माइनस का हो जाएगा, माइनस का छः, तो माइनस का छः हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा आपके पास में, ये आपका ज़ीरो हो जाएगा।
ठीक है जी, ये क्या होगा, ये हमारा माइनस का होगा, समझे। और उसके बाद जब मैं इसको मल्टीप्लाई कर रहा था यहाँ पर भी, तो लास्ट वाले में भी ये क्या हो जाएगा, माइनस का दो रहेगा, तो ये भी आपका माइनस का दो रहेगा। और यहाँ पर भी आपके क्या आ जाएंगे, यहाँ पर भी आपका जो है ये ज़ीरो बनेगा। क्लियर है जी। और थर्टी वाला केस कहाँ डेवलप हुआ था मेरा, थर्टी वाला केस ये बारह और अट्ठारह तीस, गड़बड़ हुआ है सेकंड में भी, फर्स्ट केस में। ये हमारे पास में क्या है, three into minus two six, वो तो जीरो हो गया आपके पास में। फर्स्ट का सेकंड, चलिए दो इंटू नौ अट्ठारह, एक इंटू चौबीस चौबीस, और तीन इंटू चौबीस, तीन इंटू चौबीस, तो छत्तीस आएगा ना माइनस का, माइनस का छत्तीस आएगा ये। क्लियर है जी। तो यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर आपका तीन इंटू सेकंड वाले में दो गुणा नौ प्लस एक गुणा चौबीस और आपका तीन गुणा चौदह, तो यह बयालीस, बयालीस होगा। और बयालीस अगर होता है तो अट्ठारह तीस चालीस चौवालीस, दो गुणा नौ, एक गुणा चौबीस, तीन गुणा माइनस चौदह, चौथी है बयालीस, तीन है नहीं यहाँ पर हमारा, ठीक है तीन है तो अट्ठारह, और ये हो गया मेरे पास में बयालीस माइनस का, कहाँ गड़बड़ है, अठारह प्लस चौबीस माइनस बयालीस, अठारह प्लस चौबीस माइनस बयालीस, सॉरी इधर है बयालीस, ये तो चौदह ठीक था। तो आपके पास में आ, यहाँ पर तीस जीरो आ जाएगा। हो गया जी, एक गड़बड़ हो गई थी, उसके से सारा कहानी खराब हुआ है। अब फोर से एक प्रूफ हो जाएगा, चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास में क्या आ जाएगा, ये ये आपके पास में आ जाएगा four zero zero and zero. इसमें गड़बड़ हो जाती है, ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। जीरो जीरो एंड फोर, और आगे अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये फोर से मल्टीप्लाई करके आ जाएगा four zero zero and zero four zero and zero zero four. Clear है जी, इस बात को आप समझे। तो यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गई थी, आ, एक तो हमने कहाँ पे गड़बड़ करी थी, ये माइनस का है, तो भैया आप इसको जरा थोड़ा सा ठीक कर लीजिएगा। क्लियर है कि तीन गुणा में माइनस का दो होगा, मेरी बात समझे नहीं समझे? ये आपका माइनस का दो, यहाँ पे, यहाँ पर ये माइनस का होगा और यहाँ पर ये माइनस का होगा, उससे आप चीज़ों को थोड़ा सा आप चेंज कर लीजिएगा। ये बयालीस होगा आपके पास में, यहाँ पर चौदह का चौदह ही रहेगा, यह आपका चौदह तिया बयालीस आ जाएगा। तो ये आपके पास में आपका इस तरीके से बयालीस और बयालीस आपका जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, बाकी आपका सब कुछ ठीक है। क्लियर है जी, समझ में आया? डन, ठीक है। हाँ जी, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लासेस पे। अगली क्लासेस पे हम पढ़ेंगे वहां पर इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है जी। आज टाइम भी हो गया है क्लासेस का, दस मिनट आज हम ऊपर भी हो गए, बट कोई बात नहीं, कभी दस मिनट पहले भी छूट जाती है क्लासेस। तो मिलते हैं जी फिर नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच।